तो अब हम चलते हैं प्रश्नों की ओर, जिसमें पहला प्रश्न है कि साइन टू अल्फा का मान ज्ञात कीजिए, जबकि पहला प्रश्न है कि cos alpha equal to three upon five है। तो चूंकि आपको पता है कि साइन टू अल्फा या sine two theta equal to two sine theta cos theta होता है, तो साइन टू अल्फा निकालने के लिए हमें साइन अल्फा की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो दिया है cos alpha equal to three upon five, तो हम लिख सकते हैं sine alpha equal to square root over one minus cos square alpha. तो ये इक्वल टू आएगा रूट ओवर वन माइनस ये कॉस स्क्वायर अल्फा, इसका मतलब है कि थ्री अपॉन फाइव का स्क्वायर। आगे सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा one minus nine upon twenty five और आगे हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा sine alpha equal to four upon five. तो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि साइन अल्फा का मान plus minus four by five भी हो सकता है। हाँ, हो सकता है, लेकिन इस प्रश्न में यह स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि अल्फा का मान कौन से चतुर्थांश पर स्थित है, अतः हम सिर्फ धनात्मक मान को लेकर यहाँ पर चल रहे हैं। अब आपको ज्ञात करना है साइन टू अल्फा। तो साइन टू अल्फा क्या होता है? Two time sine alpha into cos alpha. मान रख देते हैं, साइन अल्फा ये है फोर अपॉन फाइव और कॉस अल्फा है थ्री अपॉन फाइव। तो देखिए चार और तीन का गुणा करेंगे बारह, बारह और दो का गुणा करेंगे तो मिलेगा चौबीस, और पाँच और पाँच का गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा पच्चीस। तो इस तरीके से साइन टू अल्फा ये हमें मिल रहा है twenty four upon twenty five, और यही उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न है कॉस टू अल्फा का मान ज्ञात कीजिए, जबकि पहला प्रश्न है sine alpha equal to four upon five. तो चलिए इसे हल करते हैं। और इसमें एक दूसरा प्रश्न भी है जहां पर हमें दिया गया है कि टेन अल्फा का मान फाइव अपॉन ट्वेल्व है। तो पहले प्रश्न के लिए हम हल कर रहे हैं इसे। दिया है साइन अल्फ़ा का मान दिया है फोर अपॉन फाइव। तो कॉस टू अल्फ़ा का मान हम दो अलग अलग सूत्रों से ज्ञात कर सकते हैं। तो उसमें से पहला है कि cos two alpha equal to होता है one minus two sine square alpha. One minus two sine square alpha, इसका मतलब ये कि फोर बाई फाइव का अगर हम स्क्वायर कर दें तो आगे हमें हल मिल जाएगा। तो one minus two into sixteen upon twenty five या फिर one minus thirty two upon twenty five, और इसे आप और आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा minus seven upon twenty five. तो कॉस टू अल्फ़ा मिल गया minus seven upon twenty five, जो कि हमें ज्ञात करना था। इसको हल करने की दूसरी विधि यह हो सकती है कि अब साइन अल्फ़ा दिया हुआ है तो हम कॉस अल्फ़ा निकाल लेते हैं। तो कॉस अल्फ़ा हमें मिल जाएगा one minus root over sine square alpha इस सूत्र से। वैल्यू पुट करेंगे तो one minus sine square alpha तो मिल जाएगा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। आगे सॉल्व करेंगे तो इसका जो एलसीएम है ये मिलेगा आपको ट्वेंटी फाइव और ये ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन ये मिल जाएगा नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट। तो इस तरीके से कॉस अल्फ़ा आपको मिलेगा थ्री अपॉन फाइव। यहाँ पर भी सेम कंडीशन है, चूँकि यहाँ पर स्पेसिफाई नहीं किया गया कि अल्फ़ा कौन से चतुर्थांश पर स्थित है, अतः हम सिर्फ इसका धनात्मक मान लेकर के चलेंगे। तो कॉस अल्फ़ा मिल गया हमें थ्री बाई फाइव और आपको ज्ञात करना है कॉस टू अल्फ़ा। तो कॉस टू अल्फ़ा होता है two cos square alpha minus one, तो मान रख दीजिए two into three by five का स्क्वायर माइनस वन, तो two into nine upon twenty five minus one, तो ये मिल जाएगा eighteen minus twenty five upon twenty five. तो आगे जब हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा cos two alpha equal to minus seven upon twenty five. तो कॉस टू अल्फ़ा के लिए हमने तीन चार अलग अलग सूत्र पढ़े हैं। वह यह कि cos two theta equal to cos square theta minus sine square theta equal to two cos square theta minus one equal to one minus two sine square theta. तो इसमें से किसी भी सूत्र का इस्तेमाल करके हम प्रश्नों को हल कर सकते हैं। तो अब चलते हैं हम दूसरे प्रश्न पर, जहाँ पर दिया गया है कि टेन अल्फ़ा जो है ये फाइव अपॉन ट्वेल्व है और हमें मान ज्ञात करना है कॉस टू अल्फ़ा का। तो इसके लिए हमें कोई एक ऐसा सूत्र ज्ञात होना चाहिए जो कि कॉस टू अल्फ़ा और टेन अल्फ़ा के बीच के संबंध को दर्शाता हो। तो ये हमने पढ़ा हुआ है, चूंकि cos A equal to one minus tan square A by two upon one plus tan square A by two होता है। या फिर इसे हम कुछ इस तरीके से रूपांतरित कर सकते हैं कि cos two alpha equal to one minus tan square alpha upon one plus tan square alpha.
ए को आप टू अल्फ़ा से रिप्लेस कर दीजिए तो ये जो सूत्र है उसका रूपांतरण कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अब कॉस टू अल्फ़ा का मान इससे हम बड़े आसान तरीके से ज्ञात कर सकते हैं, चूँकि हमें टेन अल्फ़ा का मान ज्ञात है। तो ये आपको मिल जाएगा cos two alpha equal to one minus tan square alpha, इसका मतलब ये कि फाइव बाई ट्वेल्व का स्क्वायर और फिर हर में one plus five by twelve का स्क्वायर। आगे हल करेंगे तो हमें मिल जाएगा one minus twenty five upon one forty four और हर में मिल जाएगा one plus twenty five upon one forty four. तो यहाँ से cos two alpha equal to, यहाँ पर देखिए कि अंश के लिए जो एक और पद मिल रहा है इसका भी लघुत्तम समापवर्त एक सौ चौवालीस मिलेगा और हर में जो पद है इसके लिए भी लघुत्तम समापवर्त या एलसीएम एक सौ चौवालीस मिलेगा। तो वो दोनों कैंसिल हो जाएंगे और अल्टीमेटली हमें यह मिलेगा कि 144 forty four minus twenty five upon 144 four plus twenty five. इसे आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा आपको one one hundred nineteen upon one six nine. तो ये आपको मिल रहा है कॉस टू अल्फा का मान, जो कि हमें ज्ञात करना था। या फिर छोटी कक्षाओं में अर्थात कक्षा नौवीं और दसवीं में आपने सीखा है, यदि आपको टेन थीटा का मान ज्ञात हो तो साइन थीटा और कॉस थीटा का मान ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पर टेन अल्फा का मान दिया गया है, Tan alpha equal to five upon twelve है। इसका मतलब ये कि अनुपातिक तौर पर लंब जो है वो पाँच इकाई है और आधार जो है वो बारह इकाई है। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा कि कर्ण का वर्ग बराबर यहाँ पर ये लंब का वर्ग और आधार का वर्ग, और इसे जब आप हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा कर्ण बराबर तेरह या फिर थर्टीन। तो आपको लंब पता है, आधार पता है और कर्ण पता है। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं साइन अल्फा। साइन अल्फा लंब बटे कर्ण, लंब का मान है पाँच, लंब जो है वो फाइव और कर्ण जो है ये थर्टीन। तो sine alpha equal to five by thirteen और कॉस अल्फा ये आधार बटे कर्ण, तो ये मिल जाएगा ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। और आपको चाहिए कॉस टू अल्फा, तो ये आपको मिल जाएगा one minus two sine square alpha. आगे हल करेंगे तो मिलेगा one minus two sine square alpha, इसका मतलब इस पद का हम वर्ग कर देंगे तो ये मिल जाएगा twenty five upon one sixty nine. आगे हल करेंगे तो एलसीएम मिलेगा वन सिक्सटी नाइन और अंश में मिल जाएगा one sixty nine minus minus fifty.
अब इसे आप आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा cos two alpha equal to one one nine upon one six nine. तो देखिए आपने यहाँ पर अलग सूत्र का इस्तेमाल किया और यहाँ पर अलग सूत्र का इस्तेमाल किया, दोनों में उत्तर सेम आ रहा है। तो इस तरीके से आप एक और विधि है, यहाँ पर एक और सूत्र आपने पढ़ा था कि cos two alpha equal to two cos square alpha minus one, तो उसका भी उपयोग करके आप cos two alpha का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो अगला प्रश्न दिया गया है a cos two theta plus b sine two theta का मान ज्ञात कीजिए, जबकि tan theta equal to b upon a है। चलिए आगे हल करते हैं। tan theta दिया गया है और इस एक्सप्रेशन का मान ज्ञात करने के लिए हमें cos two theta और sin two theta का मान ज्ञात होना चाहिए। तो थोड़ी देर पहले हमने एक सूत्र पढ़ा था जिसमें कि cos two theta और tan theta के बीच में एक संबंध होता है। चूंकि cos two A equal to one minus tan square A upon one plus tan square A होता है, तो इस तरीके से हम cos two theta का मान ज्ञात कर सकते हैं। टू ए के स्थान पर आप थीटा रख दीजिए तो आपको मिल जाएगा cos two theta equal to one minus tan square theta. तो tan theta का स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ से मिल जाएगा आपको b अपॉन ए का whole square upon one plus b by a का स्क्वायर। आगे जब हल करेंगे तो मिलेगा one minus b square upon a square upon one plus b square upon a square. और आगे सरल करेंगे तो इस अंश वाले पद में जो एलसीएम आएगा ये आएगा ए स्क्वायर और यहाँ पर अंश में आएगा a square minus b square और फिर ये अपॉन यहाँ पर भी जो एलसीएम आएगा ये आएगा ए स्क्वायर और अगला पद आएगा a square plus b square, ये equal to cos two theta है। इसे जब आगे सरल करेंगे तो मिलेगा a square minus b square upon a square और फिर इंटू करेंगे तो ये ए स्क्वायर जो है अंश में चला जाएगा ए स्क्वायर और फिर ये a square plus b square, a square और ए स्क्वायर ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से हमें मिलेगा cos two theta equal to a square minus b square upon a square plus b square. तो इस एक्सप्रेशन को हल करने के लिए हमने cos two theta का मान ज्ञात कर लिया, अब sin two theta का मान बचा हुआ है। तो दो तरीके से हम ज्ञात कर सकते हैं, या तो एक ऐसा सूत्र जो कि साइन और टेन के बीच में या साइन टू थीटा और टेन थीटा के बीच में संबंध को दर्शाता हो, उसका भी उपयोग कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। साइन Two A equal to two times tan A upon one plus tan square A, ये फार्मूला होता है। तो यहाँ से हम साइन टू ए का मान ज्ञात कर सकते हैं, टेन ए या फिर यहाँ पे ये साइन टू थीटा है, तो sine two theta equal to two into tan theta और टेन थीटा का मान है बी बाई ए और फिर ये upon one plus tan square A, यहाँ पर टेन स्क्वायर थीटा, तो टेन स्क्वायर थीटा का मान ये बी बाई ए का स्क्वायर हो जाएगा। आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा टू बी अपॉन ए, फिर ये इंटू, इसको जब सरल करेंगे तो हर में यहाँ पर आएगा ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर जो है ये ऊपर चला जाएगा और यहाँ पर हमें मिलेगा A square plus B square. ये ए और यहाँ पे घात दो है, ये कैंसिल हो जाएगा तो हमें मिलेगा two A B upon A square plus B square. ये है साइन टू थीटा का मान जो कि हमें ज्ञात करना था। अब A cos two theta plus B sine two theta का मान हमें ज्ञात करना है, इक्वल टू जो मान ज्ञात है या जो मान हमें पता है वो रख देते हैं। कॉस टू थीटा ये आपने निकाला था A square minus B square upon A square plus B square, रख देते हैं A square minus B square upon A square plus B square, फिर plus B into sine two theta, ये है two A B upon A square plus B square. तो इसे और आगे सरल करेंगे तो हमें ये मिल जाएगा, जो एलसीएम होगा ये मिलेगा A square plus B square, और ए से ए स्क्वायर का गुणा करेंगे तो मिलेगा ए क्यूब, फिर ये माइनस ए बी स्क्वायर, फिर plus two A B square. तो ये टू ए बी स्क्वायर और माइनस ए बी स्क्वायर, इसे जब सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा A cube plus A B square upon A square plus B square. अंश और हर में यदि हम अंश के पदों में हम ए कॉमन निकाल सकते हैं तो ये हमें मिल जाएगा A into A square plus B square और upon A square plus B square. तो ये A square plus B square cancel हो जाएगा, अल्टीमेटली हमें मिला ए, और यही इसका उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करना था। तो यहाँ पर दूसरी विधि यह हो सकती है कि साइन टू थीटा का मान हम निकाल सकते हैं one square root over one minus cos square two theta से। चूँकि कॉस टू थीटा का मान ज्ञात है, इसमें हम पुट कर दें तो ये हमें मिल जाएगा रूट ओवर वन माइनस ये है A square minus B square upon A square plus B square का होल स्क्वायर। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। तो हर में आपको मिलेगा A square plus B square का होल स्क्वायर, और इसे और आगे सरल करेंगे तो मिलेगा A square plus B square का whole square minus A square minus B square का होल स्क्वायर।
तो जब इसे आप सरल करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा फोर। अगला प्रश्न है, यदि sine x equal to three upon five हो, जहां पर x का मान जो है zero is less than x is less than pi by two हो, तो sine two x, cos two x, tan two x और साइन फोर एक्स का मान ज्ञात कीजिए। चलिए इसे हल करते हैं। तो इसका मतलब ये कि x का जो मान है यह प्रथम चतुर्थांश पर स्थित है और प्रथम चतुर्थांश पर सभी त्रिकोणमितीय निष्पत्तियां धनात्मक होती है, तो उसका हम उपयोग यहां पर करेंगे। दिया है sine x equal to three upon five, तो यहां से हमें मिल जाएगा cos x equal to square root over one minus sine square x। चूंकि आपने पढ़ रखा है कि sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, तो वहां से हमें मिल जाएगा cos x equal to square root over one minus sine square x। आगे इसे सरल करेंगे तो मिलेगा one minus sine square x मतलब थ्री बाई फाइव का स्क्वायर। आगे सॉल्व कीजिए, ये मिल जाएगा one minus nine upon twenty five. आगे सॉल्व करेंगे तो मिलेगा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से मिल गया आपको cos x equal to four upon five. चूंकि x प्रथम चतुर्थांश पर स्थित है, अतः सभी त्रिकोणमितीय निष्पत्तियों का मान धनात्मक होगा। तो यहां से हमें साइन अल्फ, तो यहां से हमें साइन एक्स और कॉस एक्स का मान ज्ञात हो चुका है। अब हम साइन टू एक्स का मान ज्ञात करते हैं। तो साइन टू एक्स क्या होता है? Two sine x cos x, मान रख दीजिए टू, साइन एक्स का मान है थ्री अपॉन फाइव और कॉस एक्स का मान है फोर अपॉन फाइव। आगे सरल करते हैं, ये sine two x equal to मिल जाएगा, देखिए चार और तीन का गुणा करेंगे मिलेगा बारह, बारह और दो का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा चौबीस, और ये पाँच और पाँच का गुणा करेंगे मिल जाएगा पच्चीस। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है sine two x equal to twenty four upon twenty five. अब आगे चलते हैं, कॉस टू एक्स का मान ज्ञात करेंगे।
तो कॉस टू एक्स का मान ज्ञात करने के लिए दो तीन सूत्र है जिसका उपयोग आप कर सकते हैं। तो cos two x equal to, मैं लिख रहा हूँ two cos square x minus one, तो two into cos square x, इसका मतलब ये कि फोर बाई फाइव का आपको स्क्वायर लिखना है, माइनस वन, तो two into sixteen upon twenty five minus one, और आगे जब इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा thirty two minus twenty five upon twenty five, तो ये मिल जाएगा आपको सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से हमें मिल गया cos two x equal to seven upon twenty five. तो साइन टू एक्स का मान निकल गया, कॉस टू एक्स का मान निकल गया। यहाँ पर जो कॉस टू एक्स का मान हमने ज्ञात किया है, एक और सूत्र आपने पढ़ा था कि cos two x equal to one minus two sine square x, तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आ जाते हैं टेन टू एक्स का मान ज्ञात करने के लिए। तो tan two x equal to होता है two tan x upon one minus tan square x. अब टेन टू एक्स का मान ज्ञात करने के लिए आपको टेन एक्स का मान ज्ञात होना चाहिए। तो चूंकि हमें पता है कि tan x equal to sine x upon cos x होता है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा tan x equal to sine x three by five और cos x four by five, तो ये आपको मिल जाएगा थ्री बाई फोर। इसका उपयोग हम यहाँ पे करेंगे। तो tan two x equal to two into tan x और टेन एक्स का मान है थ्री अपॉन फोर, फिर one minus tan square x, तो ये थ्री अपॉन फोर का स्क्वायर। आगे सॉल्व करेंगे तो ये मिल जाएगा आपको थ्री अपॉन टू और फिर ये one minus nine upon sixteen. आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा ये थ्री अपॉन टू और फिर इसे जब आप सरल करेंगे तो सिक्सटीन माइनस नाइन सेवन और ये सिक्सटीन ऊपर चला जाएगा, तो ये मिल जाएगा three into eight upon seven. ये मिल गया आपको tan two x equal to twenty four upon seven. Sine four x का मान हमें ज्ञात करना है। तो चूंकि हमने पढ़ा हुआ है कि sine two theta equal to two sine theta cos theta होता है, या फिर sine two A equal to two sine A cos A, तो ये जो साइन फोर एक्स है इसे आप लिख सकते हैं sine two into two x. तो इस तरीके से आपको ये मिल जाएगा two into sine two x और कॉस टू एक्स। तो ये मान जो हमें ज्ञात है वो हम यहाँ पर रख देते हैं। Two sine two x, sine two x का मान है twenty four upon twenty five और कॉस टू एक्स का मान है Seven upon twenty five. तो इसे जब आप सरल करेंगे तो आपको मिलेगा sine four x equal to three thirty six upon six twenty five. यही जो मान है जो हमें ज्ञात करना था। तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि cos two alpha equal to two cos square alpha minus one equal to one minus two sine square alpha. तो आपको यह कंफ्यूजन होगा कि कौन से स्थान पर कौन से सूत्र का उपयोग करेंगे। तो चलिए आगे प्रश्न में देखते हैं, जिससे हमें आगे समझ आ जाएगा। तो पहला प्रश्न है, सिद्ध कीजिए sine two alpha upon one plus cos two alpha equal to tan alpha, ये हमें सिद्ध करना है। तो इसे सिद्ध करने के लिए हम लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चलते हैं। Sine two alpha upon one plus cos two alpha. तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि cos two alpha equal to two cos square alpha minus one और one minus two sine square alpha, ये दोनों होता है। अब देखिए, यदि मैं इस सूत्र का उपयोग करूं, इसका उपयोग करूं, तो ये हमें मिलेगा sine two alpha upon one plus one minus two sine square alpha, और आगे सरल करेंगे तो मिलेगा sine two alpha upon two minus two sine square alpha. तो आगे हम इसे लिख सकते हैं sine two alpha upon two को यदि मैं कॉमन ले लूं तो मिलेगा one minus sine square alpha. और आगे जब सरल करेंगे तो ये साइन टू अल्फा है, one minus sine square alpha, तो इसे कॉस स्क्वायर अल्फा लिख सकते हैं। चूंकि sine two alpha equal to two sine alpha cos alpha होता है, तो मान हम यहाँ पर रख देंगे तो ये मिल-, मिलेगा two sine alpha into cos alpha upon two cos square alpha. ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ का कॉस अल्फा और यहाँ का एक कॉस अल्फा कैंसिल होगा, तो यहाँ से आपको मिलेगा sine alpha upon cos alpha equal to tan alpha. तो देखिए कि ये जो प्रश्न है ये एक दो तीन और ये चार अलग-अलग स्टेप में ये सॉल्व हो रहा है। तो हमने यहाँ पर इस सूत्र का उपयोग किया था। अब यदि हम cos two alpha equal to cos two alpha equal to two cos square alpha minus one का उपयोग करें तो देखिए कि ये जो क्वेश्चन है वो कितने जल्दी से आसान तरीके से हल हो जाता है। तो sine two alpha upon one plus cos two alpha, तो sine two alpha upon one plus, यहाँ पर यदि हम two cos square alpha minus one रखें तो ये प्लस वन और ये माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, और हमें मिल रहा है sine two alpha upon two cos square alpha. तो देखिए यहाँ पर ये जो मान आपको दो तीन स्टेप परफॉर्म करने के बाद मिला था, ये सूत्र रखने के जस्ट बाद हमें ये मिल गया। तो जब भी आपको one plus cos two alpha दे तो आप cos two alpha equal to two cos square alpha minus one का उपयोग करेंगे तो यह आसानी से हल हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर ये माइनस वन को अपने आप में रखता है तो ये प्लस वन और इसका माइनस वन कैंसिल हो जाएगा। लेकिन यदि यहाँ पर माइनस साइन हो तो आप one minus sine square alpha का उपयोग करेंगे तो ये जल्दी से हल होगा। तो साइन टू अल्फा, इसे आप लिख सकते हैं two sine alpha cos alpha और फिर ये upon two cos square alpha. ये टू और ये टू कैंसिल, ये कॉस अल्फा और इसका एक कॉस अल्फा कैंसिल। तो यहाँ से आपको मिल रहा है sine alpha upon cos alpha equal to tan alpha. ये है आपका राइट हैंड साइड और यहाँ पर ये भी राइट हैंड साइड है। तो इस तरीके से यह सिद्ध होता है कि sine two alpha upon one plus cos two alpha equal to tan alpha. इसमें अगला प्रश्न है sine two alpha upon one minus cos two alpha equal to cot alpha, ये हमें सिद्ध करना है। तो चलिए इसके लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चलते हैं। Sine two alpha upon one minus cos two alpha. तो थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया हुआ था कि ऐसी कंडीशन जब यहाँ पर माइनस हो तो हम किस फार्मूले का उपयोग करेंगे। चूँकि cos two alpha equal to होता है two cos square alpha minus one और one minus two sine square alpha. तो देखिए ये प्लस वन है फिर माइनस साइन के साथ में, तो अगर इसका उपयोग करेंगे तो ये minus two cos square alpha और ये प्लस वन हो जाएगा, और यदि इसका उपयोग करेंगे तो ये वन माइनस ये ये प्लस वन और ये माइनस वन और फिर ये plus two sine square alpha. तो इसका उपयोग करेंगे तो ये प्रश्न जल्दी से हल हो जाएगा। चलिए देखते हैं। तो ये one minus cos two alpha के लिए हम ये रख रहे हैं, तो ये वन और माइनस और माइनस ये plus two sine square alpha. चलिए आगे हल करते हैं। साइन टू अल्फा, इसे आप लिख सकते हैं two sine alpha cos alpha, plus one और माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, ये टू साइन स्क्वायर अल्फा है। तो ये टू और ये टू, यहाँ का साइन अल्फा और यहाँ का एक साइन अल्फा कैंसिल हो गया। तो यहाँ से मिलेगा cos alpha upon sine alpha, जो कि है कॉट अल्फा के बराबर, या कॉट अल्फा होता है cos alpha upon sine alpha. तो ये हो गया आपका right hand side, left hand side को लेकर के चले थे, राइट हैंड साइड पर पहुंच चुके, तो इस तरीके से ये सिद्ध हुआ। तो अगले प्रश्न में हमें सिद्ध करना है कि one plus sine two x plus Cos two x upon one plus sine two x minus cos two x equal to cot x, ये होता है, ये हमें सिद्ध करना है। तो इसके लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चलते हैं। One plus sine two x plus cos two x upon one plus sine two x minus cos two x. तो one plus sine two x और फिर ये जो कॉस स्क्वायर, फिर ये कॉस टू एक्स है, इसे हम लिख रहे हैं two cos square x minus one upon one plus sine two x minus, यहां पर ये माइनस साइन के साथ में कॉस टू एक्स है, तो इसके लिए हम cos two x equal to one minus two sine square x का उपयोग करेंगे। ये वन माइनस और minus plus two sine square x, अंश में ये प्लस वन और ये माइनस वन कैंसिल हो जाएगा। ये है आपका sine two x plus two cos square x upon ये प्लस वन और ये माइनस वन कैंसिल हो जाएगा। यहां से आपको मिल रहा है sine two x plus two sine square x. अब साइन टू एक्स को आप लिख सकते हैं two sine x cos x फिर plus two cos square x upon two sine x cos x plus two sine square x. अंश में देखिए कि कॉस एक्स कॉमन आ सकता है और हर में साइन एक्स कॉमन आ सकता है और उसके साथ में टू। तो यहां से हम निकालते हैं टू कॉस एक्स को कॉमन लेंगे तो यहां पर आएगा sine x plus cos x और फिर ये अपॉन टू साइन एक्स को कॉमन ले लें, यहां पर आएगा cos x plus sine x. तो ये sine x plus cos x यहां पर और हर में sine x plus cos x ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और टू और टू कैंसिल हो जाएगा। यहां मिल रहा है cos x upon sine x जो कि है, जो कि होता है कॉट एक्स के बराबर, और यही हमारा राइट हैंड साइड है। तो इस तरीके से यह प्रश्न भी सिद्ध हुआ।